Biraj Mein Jhoom, Rashmi Desai का गाना। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि दो बजे ये गाना आ जाएगा दोस्तों, और गाना आया है अनुराधा पलकृति जूजू। जी हाँ, इनका ये ऑफिशियल चैनल है और ये ही इस गाने की सिंगर हैं। इन्होंने ये गाना गाया है और यार क्या सुरीली आवाज है, मतलब बहुत टाइम बाद वो जो म्यूजिक की धूम धूम धै धै होती है ना, उसके बाद कुछ बड़ा ही प्लीसेंट सा, बड़ा ही मतलब एकदम से है ना ऐसा म्यूजिक जो शांति देता है मन को। तो होली पर ऐसा गाना लेकर आई है रश्मि देसाई के, मतलब बीरज में क्या हर जगह झूम ही झूम होगी। और रश्मि के लुक्स की अगर बात करें तो मतलब वो तो हमें फोटोग्राफ्स देखकर ही पता चल गया था कि रश्मि बेहद खूबसूरत लगने वाली हैं। लेकिन खूबसूरती के अलावा जो टैलेंट रश्मि के अंदर कूट कूट कर भरा हुआ है वो है डांसिंग का, जो मुझ में बिल्कुल भी नहीं है। <laughs> और वो जो है रश्मि बखूबी वो टैलेंट आपको दिखाती हुई नजर आएंगी। और रश्मि ने कभी हमें डिसअपॉइंट नहीं किया है अपनी परफॉर्मेंस से, चाहे वो बिग बॉस के घर के अंदर की ही बात हो या फिर घर के बाहर। रश्मि देसाई ने जो डांस किया है ना, जो स्टेप किए हैं ना, वो बहुत ही बढ़िया है। ये डांस नंबर है दोस्तों और यहाँ पर रश्मि बहुत ही प्यारा डांस करती हुई नजर आ रही हैं। क्लासिकल म्यूजिक है और बड़ा ही प्यारा इसको गाया गया है। और कान्हा की गोपियां जिस तरीके से नृत्य करती थी और कान्हा को बहुत ज़्यादा मतलब याद करती थी, और होली के दिन आपको पता है कि ब्रजवासी किस तरीके से होली मनाते थे, तो वो वही चीज़ें इसमें दर्शाई गई हैं कि किस तरीके से ये लोग सेलिब्रेट करते हैं आ, मतलब होली को। और बहुत ही एक पुरानी प्रथा, कृष्ण को याद करना है ना, तो यहाँ पर ये सब कुछ हो रहा है। और लास्ट में जब रंगों से वो कृष्ण बनते हैं ना पीछे बैकग्राउंड में, तो वो भी बड़ा ही प्यारा लग रहा है दोस्तों। अब गाने की और क्या बोलूं, मतलब सब कुछ ही बहुत अच्छा है। गाने में नुक्स निकालने के लिए कुछ भी नहीं है। गाने के लिरिक्स बहुत प्यारे लिखे गए हैं और रश्मि देसाई ने डांस बहुत प्यारा किया है। मेरा ऐसा मन कर रहा था कि गाना थोड़ा सा और लंबा होता तो ज़्यादा मजा आ जाता है ना। यहाँ पर अनुराधा पलकृति जूजू, जी हाँ, आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए इनका, अगर आपको, मुझे लगता है रश्मि के शायद इनके साथ और भी गाने आने वाले हैं। जल्दी से जाइए, अगर गाना नहीं देखा तो देख लीजिए, और अगर गाना देखा है तो मुझे भी कमेंट में बताइए कि आपको गाना कैसा लगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।